हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज मैं आप सबके साथ अंगूर की बहुत ही बढ़िया सी टेस्टी और सुंदर सी मिठाई की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये देखिए कितना सुंदर ये देखने में लग रहा है। यकीन मानिए इससे कई गुना ज़्यादा ये खाने में टेस्टी होता है। बहुत ही मज़ेदार ये रेसिपी है और बहुत जल्दी बन भी जाती है। बस आपको थ्री इंग्रेडिएंट चाहिए और बहुत ही सुंदर सी मिठाई बनके तैयार हो जाती है। शायद आपने इस मिठाई को पहले कभी नहीं बनाया होगा, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अंगूर की सुंदर सी मिठाई को बनाने के लिए सबसे पहले हमें अंगूर चाहिए। तो मैं अंगूर को फ्रिज से निकाल के धो ली, पर यह बंच में है तो इसे हमें तोड़ना है। तो इस तरीके से इसे हम अलग कर लेते हैं अंगूर को और फिर से इसे हम अच्छे से धो लेंगे, क्योंकि बंच में ये अच्छे से धुलता नहीं है। तो इस तरीके से इसे अलग कर लेने के बाद फिर से इसे बढ़िया से धो लीजिएगा। इस मिठाई को बनाने के लिए आप एकदम पकी हुई अंगूर भी ले सकते हैं जो बहुत मीठी होती है, या फिर आप कच्ची वाली जो थोड़ी खट्टी अंगूर आ जाती है उसको भी ले सकते हैं। तो ये देखिए अंगूर को मैं बढ़िया से धो ली। अभी मैं इसे मिक्सी के जार में डाल लेती हूँ और इसका हमें जूस बनाना है। तो हम एक बार बढ़िया से मिक्सी को चला लेंगे, इसका जार का ढक्कन लगा के, और एक बार बढ़िया से चला लेते हैं। बहुत जल्दी ये पीस जाता है और ये देखिए एकदम बढ़िया से ये पीस गया है। तो अब हम इसको छान लेंगे। इसे छानना ज़रूरी है क्योंकि अंगूर का इसमें छोटा बड़ा टुकड़ा भी हो सकता है और अंगूर का स्किन भी है इसमें, तो इसे छान लेते हैं, तभी आपका मिठाई जो है ना बहुत ही बढ़िया एकदम शाइनिंग और स्मूथ बनेगा। तो इस तरीके से छन्नी में डाल के और इसे छान लीजिएगा। अंगूर के पल्प को इस तरीके से छन्नी में डाल के और चम्मच से हिलाते हुए दबाते हुए बढ़िया से छान लीजिएगा, तो सारा इसका जूस निकल जाएगा और स्किन जो है अंगूर का वो अलग हो जाएगा। तो इस तरीके से ये जो अंगूर का स्किन निकला है ना, इसे हम हटा देंगे बढ़िया से। पहले इसको हम निचोड़ के चम्मच से दबा दबा के इसका पूरा जूस निकाल लेते हैं। और ये देखिए अब जो ये जो पार्ट बचा है ना, इसको हम हटा देंगे, ये हमें नहीं चाहिए। तो इसी तरीके से सारे अंगूर के पल्प को हम छान लेते हैं और ये देखिए इतना सा जूस हमें मिला है अंगूर का। तो अभी हम इसको साइड में रखते हैं और चलते हैं गैस की तरफ। गैस ऑन करके गैस पे मैं कढ़ाई डाल दी और अब इस कढ़ाई में मैं अंगूर के जूस को डाल देती हूँ। और अंगूर ज़्यादा खट्टा है तो थोड़ी सी चीनी की क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हैं, अंगूर ज़्यादा मीठा है तो थोड़ी सी कम चीनी आप डाल सकते हैं। तो मैं इसमें तीन से चार चम्मच जितना चीनी डाली हूँ, क्योंकि अंगूर बहुत मीठा भी नहीं था और बहुत ज़्यादा खट्टा भी नहीं था। तो मैं इसमें तीन चम्मच बड़े चम्मच से चीनी डाल दी और अंगूर के जूस के साथ हम चीनी को बढ़िया से घुलने देंगे। इस तरीके से चलाते हुए हम इसमें एक उबाल आने देंगे। उसके बाद आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं, चाशनी थोड़ी सी चिपचिपी होनी चाहिए। अंगूर का जूस है और इसमें चीनी डाला हुआ है तो बहुत जल्दी चिपचिपी चाशनी बन जाती है। हमें कोई तार वाली चाशनी नहीं चाहिए। अभी आप देखिए तीन चम्मच मैं चीनी डाली थी तो तीन चम्मच ही कॉर्न स्टार्च डाली हूँ। इसमें पानी डाल के और इसे अच्छे से घोल लेती हूँ।
अब आपको समझ में आ गया होगा कि मैं अंगूर का कराची हलवा बना रही हूँ। हाँ दोस्तों, कराची हलवा ही है, पर आपने अभी तक जितना भी कराची हलवा खाया होगा ये सबसे अलग है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो इस तरीके से कॉर्न स्टार्च को पानी में घोल के एक बार डालने से पहले फिर से चम्मच से चला लेंगे। उसके बाद इस चाशनी में हम कॉर्न स्टार्च को डाल देते हैं और इसे लगातार चलाते हुए हम बढ़िया से इसे पका लेंगे। कॉर्न स्टार्च को जैसे ही आप घोल के इस चाशनी में डालिएगा, ये गाढ़ा होना शुरू हो जाता है। ये देखिए, तो हमें इसे लगातार चलाते रहना है और चलाते हुए हमें थोड़ी देर के लिए इसे पकाना है। थोड़ी देर नहीं, कम से कम आठ से दस मिनट आपको लग जाएगा इसे पकाते हुए, तभी कॉर्न स्टार्च का कच्चा फ्लेवर जो होता है ना, वो ख़त्म होगा। आपको पसंद हो तो थोड़ा सा इसमें ग्रीन कलर डाल दीजिएगा। ग्रीन कलर डालिएगा तो अंगूर वाला इसमें कलर आ जाएगा, क्योंकि हमने कॉर्न स्टार्च डाला है इसमें तो थोड़ा सा लाइट कलर हो गया है, ग्रीन कलर उतना नहीं आया था, तो इसलिए थोड़ा सा मैं एक चुटकी के जितना ग्रीन कलर को पानी में घोल के और डाल दी। अभी आप देखिए बहुत ही बढ़िया सा कलर आ गया है। अब मैं इसमें एक चम्मच घी डाल दी, क्योंकि ये कराची हलवा बन रहा है तो थोड़ा सा घी तो इसमें डालना ज़रूरी है, तभी इसमें शाइनिंग भी अच्छा सा आएगा और टेस्ट भी बढ़ जाएगा। तो ये देखिए, घी डालने के बाद फिर से दो तीन मिनट के लिए इसे हम चलाते हुए पका लिए हैं और अब हम इसमें थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल दिए हैं। आप चाहे तो केवड़ा एसेंस है तो वो भी डाल सकते हैं। और फिर से इसे हमें तीन चार मिनट के लिए और पकाना है। आप इसे जितना बढ़िया से पकाएंगे उतना बढ़िया कराची हलवा खाने में लगेगा, थोड़ा हार्ड और चुई लगेगा। अगर आप कम पकाएंगे तो जेली जैसा सॉफ्ट ये खाने में लगेगा। तो इस तरीके से आपको अगर सॉफ्ट चाहिए तो थोड़ा कम पकाइए और बढ़िया सा चुई चाहिए तो थोड़ा ज़्यादा पकाइए। लास्ट में आधा चम्मच घी मैं और अभी इसमें डाल दी, क्योंकि इसमें थोड़ा सा और बढ़िया सा शाइनिंग आ जाएगा। ये तैयार है हमारा मिश्रण। अभी आप देख पा रहे हैं कढ़ाई ये छोड़ने लगा है। तो इस तरीके से जब मिश्रण बन जाए फिर आप इसे गैस से उतार लीजिए और डब्बे को या कोई कंटेनर को या थाली को जिसमें आपको मिठाई को सेट करने के लिए डालना हो उसको आप घी से ग्रीस करके रखिएगा। तो ये देखिए, इस डब्बे को मैं घी से ग्रीस करके रखी हूँ और इसमें मैं कटा हुआ बादाम डाल देती हूँ ताकि मिठाई जब निकाले तो बहुत बढ़िया देखने में लगे। इस तरीके से मैं इसमें बादाम डाल दी। आप चाहे तो काजू या फिर पिस्ता, जो भी आपके घर में ड्राई फ्रूट हो या जो पसंद हो वो ड्राई फ्रूट इसमें डाल लीजिएगा। उसके बाद ये मिश्रण जो है मिठाई वाला उसको हम डाल लेंगे और एक दो बार इस डब्बे को आप टैप कर लीजिएगा ताकि इसमें कोई एयर बबल्स ना रहे। तो इस तरीके से जैसे हम केक टिन को दो तीन बार टैप करते हैं ना, उसी तरीके से इसको टैप कर लेंगे।
फिर आधे या एक घंटे के लिए इसे किचन में ही छोड़ दीजिएगा। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया से ठंडा हो गया है, एकदम अच्छे से मिठाई सेट भी हो गया है। मैं हाथ से छू रही हूँ, बिल्कुल भी ये गर्म नहीं है। गर्म रहेगा तो ये आराम से निकलेगा नहीं, टूट सकता है। पंखे की हवा में नहीं डालेगा और फ्रिज में भी नहीं डालेगा, किचन में ही छोड़ दीजिएगा, बहुत ही बढ़िया से सेट हो जाएगा। और प्लास्टिक का कंटेनर या डब्बा में जब आप मिठाई को सेट करेंगे ना तो इसे निकालना बहुत ही आसान हो जाता है। बहुत ही जल्दी से जैसे ही डब्बा को आप पलटिएगा थाली में, आराम से ईजिली निकल जाता है। उसके बाद इस तरीके से आप चाकू से कट कर लीजिएगा और ये देखिए हमारा मिठाई बनके तैयार है। आपको देखने से ही पता चल रहा होगा कितना ये बढ़िया मिठाई है। ये देखिए एकदम स्मूथ शाइनिंग और मुंह में जाते ही घुल जाने वाला ये मिठाई है।
बहुत ही बढ़िया खट्टा मीठा सा इसका टेस्ट होता है और आप इसका टेक्सचर तो देख ही सकते हैं कितना बढ़िया ये देखने में लग रहा है। इसमें बहुत ज़्यादा घी भी नहीं पड़ता है, एक से डेढ़ चम्मच घी में ये मिठाई बन जाएगा और बहुत ही मज़े की मिठाई बन के तैयार होती है। अगर आपके घर में पुरानी अंगूर पड़ी हो या खट्टी हो या फिर बहुत ज़्यादा पकी हुई अंगूर हो तो इस तरीके से मिठाई बना के देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट करिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। ऐसी मिठाई सिर्फ घर पर ही आप बना सकते हैं, ये आपको मार्केट में नहीं मिलेगा। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही कम खर्चे में ये मिठाई बनके तैयार हो जाती है। एक बंच अंगूर में एक किलो के जितना ये मिठाई बनके तैयार हुआ है।